हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल मेजर Target पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन के संस्कृत के काफ़ी महत्वपूर्ण है vvi मोस्ट इंपोर्टेंट है वस्तुनिष्ठ प्रश्न को देखेंगे। और दोस्तों ये सभी प्रश्न जो है ना हम लोग महासीरीज के पार्ट नंबर सोलह में इंक्लूड किए हैं। और दोस्तों इससे पहले वाले जितने भी महासीरीज के वीडियो है ना, सभी वीडियो को नहीं देखे तो आप लोग बारी बारी से देख सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में महासीरीज के सभी वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के संस्कृत के महासीरीज नंबर सोलह में जो है ना काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को बताएंगे, जो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में बहुत सारे प्रश्न जो है ना इसी वीडियो से आने वाला है। तो दोस्तों अगर आप भी इस बार मैट्रिक के बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं ना तो इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखना है। तो फ्रेंड फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए आए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं यहाँ पे आज के प्रथम नंबर प्रश्न से, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न ये कराए कि स्वामी दयानंद का जन्म कब हुआ था, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है 1822 में, और ऑप्शन बी है 1824 में, और ऑप्शन सी 1826 में, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है 1828 में। तो दोस्तों स्वामी दयानंद जी का जन्म जो हुआ था ना 1824 ईस्वी में हुआ था। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये प्रश्न जो है ना दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दूसरा प्रश्न को देखना है, जो कि काफी महत्वपूर्ण एक प्रश्न ये कराए कि अंतिम शिक्षा संस्कार का नाम क्या है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है उपनयन, और ऑप्शन बी है समावर्तनम या फिर अक्षर आरंभ, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है वेदारंभ। तो दोस्तों अंतिम शिक्षा संस्कार का जो नाम है ना समावर्तनम है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न ये करा है कि यह संपूर्ण संसार किसके द्वारा अनुशासित है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आत्मा के द्वारा, और ऑप्शन बी है परमात्मा के द्वारा, और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है साहित्य के द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यह संपूर्ण संसार जो है ना परमात्मा के द्वारा अनुशासित है, यानी कि यहाँ पे मेरा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न एक रहा है कि शास्त्र किसके लिए कर्तव्य और अकर्तव्य का विधान करते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है दानवों के लिए, या फिर मानवों के लिए, या फिर छात्रों के लिए, या फिर पशुओं के लिए। तो दोस्तों छात्र जो है ना ये किसके लिए कर्तव्य और अकर्तव्य का विधान करते हैं। तो दोस्तों ये जो है ना मानवों के लिए करते हैं, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, जो कि काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों प्रश्न ये करा है कि प्राचीन काल में शिष्य को कहा क्या करते थे, यानी कि प्राचीन काल में शिष्य को क्या कहते थे। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है अंतेवासी, या फिर ब्रह्मचारी, या फिर छात्र, और ऑप्शन डी में आपका दिया उनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये भी प्रश्न जो है ना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों प्राचीन काल में शिष्यों को जो है ना ब्रह्मचारी कहते थे, यानी कि यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
और, और दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और इस सभी प्रश्नों को अच्छी तरह से याद करते हुए जाना है और सभी क्वेश्चंस का आंसर जो है ना आप लोग को फटाफट से वीडियो के कमेंट बॉक्स में या फिर लाइव चैट में कमेंट करना है। तो देखिए क्वेश्चन से कराएगी छठा प्रश्न है कि शास्त्र मानवों को किसका बोध कराता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है हरतियों का या फिर धरतियों का या फिर करतिया करतियों का, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है मंतियों का। तो दोस्तों शास्त्र जो है ना मानवों को किसका बोध कराता है, तो दोस्तों किसका कराता है, करतिया करतियों का कराता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे सात नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न ये करा है कि वैर से वैर का संबंध क्या है। ऑप्शन ए में आपका जो संभव या फिर असंभव या फिर नामभव, और ऑप्शन डी है सांभव। तो दोस्तों वैर से वैर का जो संबंध है ना क्या है, अ, मतलब क्या है वही आप लोगों को बताना। तो दोस्तों वैर से वैर का जो है ना असंभव है, यानी कि वैर से वैर का संबंध क्या है, असंभव है। ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों क्वेश्चन से रहा है कि नदियां नाम और रूप को छोड़कर किसमें मिलती है। ऑप्शन ए में आपका दिया समुद्र में या फिर माउसी राम में, और ऑप्शन सी है तालाब में या फिर झील में। तो दोस्तों नदियां नाम और रूप को छोड़कर दोनों को छोड़कर जो है ना किसमें मिलती है, तो दोस्तों ये जो है ना समुद्र में मिलती है। ये ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न एक रहा है कि महान से भी महान क्या है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आत्मा या फिर देवता, और ऑप्शन सी है ऋषि, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है दानव। तो दोस्तों महान से भी जो महान होते हैं ना आत्मा होते हैं, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न ये कराए कि किसकी विजय नहीं होती है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ सत्य की या फिर असत्य की, और ऑप्शन सी है धर्म की या फिर सत्य और असत्य दोनों की। तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं असत्य की जो है ना कभी भी विजय नहीं होती है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न ये कराएगी देखिएगा कि पटना का इतिहास कितना पुराना है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ 2500 वर्ष पुराना या फिर 2000 वर्ष पुराना या फिर 1500 वर्ष पुराना या फिर 1000 वर्ष पुराना। तो दोस्तों पटना का इतिहास जो है ना ये 2500 वर्ष पुराना है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन को देखना है। क्वेश्चन देख रहा है कि कुटनी मत काव्य के कवि कौन है। ऑप्शन ए में आपका दिया राजशेखर या फिर दामोदर गुप्त या फिर विशाखा दत्त या फिर कालिदास है। तो दोस्तों कुटनी मत काव्य के जो रचनाकार है ना दामोदर गुप्त है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन से रहा है कि यूनान का राजदूत कौन था? ऑप्शन ए में आपका दिया फाह्यान या फिर हवेनसांग या फिर मेगास्थनीज या फिर रीति संघ। तो दोस्तों यूनान का जो राजदूत था ना मेगास्थनीज था, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न ये करा है कि राजशेखर की रचना कौन सी है? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ काव्य मीमांसा या फिर कुटनीमत या फिर मुद्रा राक्षस, और ऑप्शन सी में आपका दी, ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है यात्रा संस्मरण। तो दोस्तों राजशेखर की जो रचना है ना क्या है वही आप लोग को बताना है। तो दोस्तों काव्य मीमांसा है, इसे आप लोग को याद रखना है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों क्वेश्चन से रहा है कि कौमुदी महोत्सव किस ऋतु में मनाया जाता है? ऑप्शन ए में आपका दिया बसंत ऋतु में या फिर वर्षा ऋतु में या फिर ग्रीष्म ऋतु में, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है शरद ऋतु में। तो दोस्तों ये कौमुदी महोत्सव जो है ना ये शरद ऋतु में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना आप लोग को लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में फटाफट से कमेंट करते हुए बता देते हुए जाना है। क्लास को शुरू से लेकर आखिरी तक अच्छी तरह से, अच्छी तरीके से एक एक क्वेश्चन को जो है ना याद करते हुए जाना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन क्या कराए कि वनवास प्रसंग में राम सीता लक्ष्मण के साथ कहाँ पहुंचते हैं? ऑप्शन ए में आपका दिव्य चित्रकूट या फिर स्वर्णकूट या फिर चित्रकूट या फिर वर्णकूट। तो दोस्तों वनवास प्रसंग में राम सीता लक्ष्मण के साथ जो है ना चित्रकूट पहुंचते हैं, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों प्रश्न ये कराए कि नर्क के द्वार कितने प्रकार के हैं जिनसे व्यक्ति का नाश होता है? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ चार प्रकार के या फिर पांच प्रकार के या फिर तीन प्रकार के, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है सात प्रकार के। तो दोस्तों नर्क के द्वार जो है ना तीन प्रकार के होते हैं जिनसे व्यक्ति का नाश होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है कि आधुनिक काल के संस्कृत लेखिकाओं में कौन अति प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है विभा राव या फिर आभा राव या फिर क्षमा राव, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है रमा राव। तो दोस्तों आधुनिक काल की संस्कृत लेखिकाओं में जो है ना क्षमा राव प्रसिद्ध है, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन को देखना है दोस्तों। प्रश्न ये कराए कि देखिएगा कि वस्तुतः इस समय संसार किस महासागर के कुल मध्य स्थित दिख रहा है? ऑप्शन ए में आपका दिया प्रशांत महासागर के या फिर हिंद महासागर के, और ऑप्शन सी अशांति महासागर के या फिर अटलांटिक महासागर के। तो दोस्तों आप लोग बता देते हैं कि अशांति महासागर के जो है ना समय, मतलब यहाँ पे देखिएगा वस्तुतः इस समय जो है ना संसार अशांति महासागर के कुल मध्य स्थित दिख रहा है, ठीक है, कैसा कुल मध्य स्थित दिख रहा है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन को देखना है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों प्रश्न ये कराए कि पर प्रेरण किस लिए होता है? ऑप्शन ए में आपको तो पुण्य के लिए या फिर पाप के लिए, और ऑप्शन सी है नाश के लिए या फिर धर्म के लिए। तो दोस्तों पर प्रेरण जो होता है ना ये पाप के लिए होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन को देखना है। इक्कीस नंबर प्रश्न क्या कराए कि देखिएगा कि उड़ीसा आदि, देखिएगा कि उड़ीसा आदि परिणित को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में आपको वृत्ति है क्या, या फिर मृत्यु क्या, या फिर कृति क्या, या फिर हृति क्या। तो दोस्तों उड़ीसा आदि परिणित को जो है ना हम लोग क्या कहते हैं, कृति क्या कहते हैं, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन को देखना है दोस्तों। क्वेश्चन से कराए कि मीमांसा दर्शन के रचनाकार कौन है? ऑप्शन ए में आपका दिया जैमिनी या फिर पाणिनि, और ऑप्शन सी पराशर या फिर सुश्रुत। तो दोस्तों मीमांसा दर्शन के जो रचनाकार है ना जैमिनी है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन को देखना है जो कि अत्यंत ही महत्वपूर्ण है कि प्राचीन काल में शिष्य को क्या कहा जाता था। ऑप्शन ए में आपका था छात्र या फिर ब्रह्मचारी या फिर धनुधारी, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है अंतेवासी। तो दोस्तों प्राचीन काल में शिष्यों को जो है ना क्या कहा जाता था? तो दोस्तों ब्रह्मचारी कहा जाता था। यहाँ पे मेरा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला क्वेश्चन को देखना है जो कि अत्यंत महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन से रहा है कि नीतु नीति नीति श्लोक का पाठ किस ग्रंथ से संकलित है? ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है विदुर नीति से, या फिर नीति शतक से, या फिर चाणक्य नीति दर्पण से, या फिर शुक्र नीति से। तो दोस्तों नीति श्लोक का जो ये पाठ है ना ये किससे मतलब संकलित है, कहाँ से लिया गया है? तो दोस्तों ये जो है ना विदुर नीति से लिया गया है, यानी कि संकलित है। ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न है जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों क्वेश्चन से है कि स्वामी दयानंद के बचपन का नाम क्या था? ऑप्शन ए में आपका दिया शंकर या फिर शिव शंकर, और ऑप्शन सी में आपका दिया मूल शंकर या फिर उमा शंकर। तो दोस्तों स्वामी दयानंद जी के बचपन का नाम जो है ना क्या था? तो दोस्तों मूल शंकर था, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चलिए देखते हैं यहाँ पे आज का एस डब्ल्यू क्वेश्चन जो स्पेशली आपके लिए लिया गया है। तो क्वेश्चन से एक रहा है कि मंदाकिनी वर्णम पाठ के कवि कौन है? ऑप्शन ए में आपका दिया तुलसीदास या फिर व्यास या फिर वाल्मीकि या फिर कालिदास। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या लगता है आपको वीडियो में फटाफट से कमेंट करके बताइएगा। अब चलिए आप लोग को लेके चलते हैं कि इसका पीडीएफ आप लोग फ्री में कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जब तक मतलब जो है ना वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।
तो दोस्तों पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए जो है ना आपको अपने मोबाइल की क्रोम ब्राउज़र पे आ जाना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे सर्च एड्रेस में सर्च करना पड़ेगा मेजर Target. तो दोस्तों मेजर Target जैसे ही सर्च करते हैं ना तो नीचे थोड़ा यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ ये वाला लिंक पे जो है ना क्लिक कर देना पड़ेगा। तो दोस्तों जैसे यहाँ पे मेजर Target के लिंक पे क्लिक करते हैं ना तो इस तरह का आपका नया फ्रंट पेज खोल के आएगा। तो यहाँ पे जो है ना आप लोग ऑनलाइन टेस्ट पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पे आप जो है ना पढ़ भी सकते हैं सभी विषय के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। यहाँ पे मॉडल पेपर हो गया आपका, M B B I subjective type question हो गया, सारा का सारा चीज़ जो है ना यहाँ पे दिया गया है। तो आप लोग यहाँ पे क्लास टेन के सभी विषय का मॉडल पेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलिए यहाँ पे जो है ना आप लोग को नीचे स्क्रॉल करते हुए लेके चलते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को बताते हैं कि आप जो है ना महासीरीज के सभी विषय का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस ऑनलाइन कैसे पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि क्लास टेंथ के सभी विषय का जो है ना यहाँ पे महासीरीज के ऑनलाइन क्वेश्चंस को यहाँ पे इजीली पढ़ सकते हैं। और धीरे धीरे जो है ना यहाँ पे हम बहुत जल्दी जो है ना कंटेंट अपलोड कर देंगे, तो यहाँ पे घबराने की कोई बात नहीं है। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी स्टूडेंट जो है ना बोर्ड परीक्षा में काफ़ी अच्छे मार्क्स से पास आउट हो सके। तो दोस्तों फिर मिलते हैं जल्द ही अगले वीडियो पे।